Good afternoon students, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में जो चालुक्यों का शासक था पुलकेशिन प्रथम, उसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स, इससे पहले वाले वीडियो में हमने आपको चालुक्यों के बारे में अच्छे से पढ़ाया था। तो पहले वाला वीडियो यदि आप लोग देखेंगे तो आपको पुलकेशिन प्रथम के बारे में भी इजीली समझ में आ जाएगा। तो देखिएगा, थोड़ा सा रिवीजन मैं आपको करवा देती हूँ कि जैसे कि चालुक्य राजवंश है, ये दक्षिण और मध्य भारत में राज करने वाला एक इतिहास का प्रसिद्ध राजवंश था। और जो चालुक्य राजवंश है, इसकी तीन शाखाएं थी, वो कौन कौन सी थी? वातापी या बादामी के चालुक्य, वेंगी के चालुक्य और कल्याणी के चालुक्य, ठीक है। अब जो ये तीन शाखाएं हैं, इनमें से जो वातापी के चालुक्य वो सबसे पहले चालुक्य थे, अर्थात जो चालुक्यों की मूल शाखा है वो वातापी के चालुक्य थे, ठीक है। और जो चालुक्य राजवंश है, इसने सात सौ तिरपन सॉरी इसने पाँच सौ तैंतालीस से लेके सात सौ तिरपन ईस्वी तक शासन किया था, ठीक है। और चालुक्य वंश का जो संस्थापक है वो पुलकेशिन प्रथम था। और पुलकेशिन प्रथम है ये चालुक्य वंश का जो सबसे प्रतापी शासक था पुलकेशिन सेकंड, उसका दादा था। और पुलकेशिन प्रथम है, इसके दो बेटे थे, कीर्तिवर्मन प्रथम और मंगलेश, ठीक है। और पुलकेशिन प्रथम के बाद उसका जो पुत्र है कीर्तिवर्मन प्रथम, वह शासक बनता है। तो ये छोटी सी स्टोरी हमने आपको समझाई। तो चलिए आगे पढ़ते हैं विस्तृत तौर से पुलकेशिन प्रथम के बारे में। तो देखिएगा, बादामी के चालुक्य वंश का संस्थापक पुलकेशिन प्रथम नामक व्यक्ति था, ठीक है। तो हमने आप, अभी आपको बताया कि भाई चालुक्यों की तीन शाखाएं थी, कौन कौन सी थी? बादामी के चालुक्य, वेंगी के चालुक्य और कल्याणी के चालुक्य, ठीक है। उनमें जो बादामी के चालुक्य हैं वो सबसे पहले चालुक्य थे और जो बादामी के चालुक्य वंश है इसके संस्थापक थे पुलकेशिन प्रथम, ठीक है। अब देखिएगा, जो महाकूट अभिलेख है उसमें उसके दो उसके पूर्व दो शासकों जयसिंह और रणराग के नाम भी मिलते हैं, ठीक है। तो जो महाकूट अभिलेख है उसमें पुलकेशिन प्रथम से पहले भी दो शासकों के नाम मिलते हैं, किस किस के? जयसिंह और रणराग के नाम मिलते हैं, लेकिन लेकिन उनके शासनकाल के विषय में ज़्यादा जानकारी नहीं मिलती है, ठीक है। तो जो जयसिंह और रणराग है, इन दोनों के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं मिलती है।
अतः हम पुलकेशिन प्रथम है, इसको बादामी के चालुक्य वंश का संस्थापक मान लेते हैं और यहीं से चालुक्य वंश का प्रारंभ हम मानते हैं, ठीक है। ऐसा प्रतीत होता है कि वे कदम शासकों की अधीनता में बादामी में शासन करते थे, ठीक है। तो ऐसा प्रतीत होता है, ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि वे कौन, वे जयसिंह और रणराग, ये दोनों है, ये कदम शासकों की अधीनता में बादामी में शासन करते थे। चालुक्य वंश के प्रारंभिक लेखों में तो जयसिंह की किसी भी उपलब्धि का उल्लेख नहीं है, किंतु बाद के कुछ लेख इसका विवरण देते हैं, ठीक है। जगदेव कमल के दौलताबाद लेख के अनुसार जयसिंह ने कदम्ब वंश के ऐश्वर्य का अंत किया। कल्याणी के चालुक्यों के कैथोम लेख का कथन है कि उसने राष्ट्रकूट शासक कृष्ण एवं उसके पुत्र इंद्र को पराजित किया था। वातापी के चालुक्यों को सामंत स्थिति से स्वतंत्र स्थिति में लाने वाला पहला शासक पुलकेशिन प्रथम था और वह रणराग का पुत्र था तथा रणराग का उत्तराधिकारी हुआ। तो जो बादामी के चालुक्य हैं, इनको सामंत स्थिति से स्वतंत्र स्थिति में लाने वाला पहला शासक कौन था? पुलकेशिन प्रथम था। पुलकेशिन प्रथम है, इसके पिता का नाम रणराग था। पुलकेशिन को इतिहास में पोलीकेसिन, पोलेकिसन, पुलिकेसिन आदि नामों से भी जाना जाता है। उसने वातापी में एक सुदृढ़ दुर्ग का निर्माण भी करवाया था तथा उसे अपनी राजधानी बनाया था। उसने वातापी के आसपास के क्षेत्र को जीतकर अपने अधिकार में कर लिया। ऐहोल लेख में उसके वातापी के ऊपर अधिकार तथा अश्वमेध यज्ञ करने का विशेष रूप से उल्लेख किया गया है। तो जो ऐहोल का लेख है उसमें वातापी के ऊपर पुलकेशिन प्रथम का अधिकार और पुलकेशिन प्रथम द्वारा अश्वमेध यज्ञ करने का जो उल्लेख है वह है ऐहोल लेख में किया गया है। इस प्रकार चालुक्य राज्य का वास्तविक संस्थापक पुलकेशिन प्रथम ही था। अपनी महानता के अनुरूप पुलकेशिन प्रथम ने सत्याश्रय तथा रणविक्रम जैसी उपाधियां धारण की थी। उसे श्री पृथ्वी वल्लभ अथवा श्री बल्लभ कहा गया है। तो श्री पृथ्वी वल्लभ तथा श्री बल्लभ किसे कहा गया है? पुलकेशिन फर्स्ट को। उसने अश्वमेध, वाजपेयी आदि वैदिक यज्ञों का अनुष्ठान किया तथा वह मनुस्मृति, इतिहास, पुराण, महाभारत, रामायण आदि का ज्ञाता भी था। पुलकेशिन प्रथम की तुलना ययाति, दिलीप आदि पौराणिक शासकों से की गई है। महाकूट अभिलेख में उसकी तुलना विष्णु से करते हुए उसे वृद्धों की राय मानने वाला तथा ब्राह्मणों का आदर करने वाला बताया गया है। उसका विवाह भट्टपुर परिवार की कन्या दुर्लभ देवी के साथ हुआ था। तो क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में कि पुलकेशिन प्रथम की जो पत्नी है उसका नाम क्या था? दुर्लभ देवी। पुलकेशिन प्रथम ने 535 ईस्वी से पाँच सौ छियासठ ईस्वी तक राज्य किया। बादामी से पाँच सौ तैंतालीस ईस्वी का उसका लेख भी मिला है। ठीक है, तो ये छोटा सा एक वीडियो है जिसमें हमने पुलकेशिन प्रथम के बारे में बताया है। कई बार पूछ लेते हैं बादामी के चालुक्य वंश का संस्थापक कौन था? पुलकेशिन प्रथम। पुलकेशिन प्रथम है वह किसका पुत्र था? रणराग का। पुलकेशिन प्रथम के बेटे का नाम क्या था? कीर्तिवर्मन प्रथम, मंगलेश। ठीक है, तो इस प्रकार से हमने एग्जाम को देखते हुए ये वीडियो बनाया है। वीडियो को ध्यान से देखें, सुनें और यदि आप लोगों के पास कोई भी सुझाव हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।